जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय श्री विष्णु जरूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Varuthini ekadashi vrat की कथा सुनेंगे। तो कथा सुनने से पहले आप सभी को वरूथिनी एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप और आपके परिवार के ऊपर हमेशा श्री हरि विष्णु भगवान की कृपा आपके पूरे परिवार पे हमेशा बनी रहे। तो चलिए वरूथिनी एकादशी की कथा सुनते हैं। धर्मराज युधिष्ठिर बोले कि वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है और उसका विधि क्या है, उस व्रत को करने से किस फल की प्राप्ति होती है, आप मुझे विस्तार पूर्वक कहिए। तब श्री कृष्ण कहने लगे कि हे राजेश्वर, इस एकादशी का नाम वरूथिनी एकादशी है। यह सुख सौभाग्य देने वाली एकादशी है और सभी पापों को नाश करने वाली एकादशी है और अंत में मोक्ष देने वाली एकादशी है।
इस व्रत को अगर कोई अभागन स्त्री करे तो उसे भी सौभाग्य मिलता है। इस वरूथिनी एकादशी के प्रभाव से राजा मंधाता सौभ्य हो गया था। वरूथिनी एकादशी का फल दस हजार वर्ष तक तप करने के बराबर प्राप्त होता है।
कुरुक्षेत्र में सूर्य ग्रहण के समय एक मन स्वर्ण दान करने से जो फल प्राप्त होता है, वही फल वरूथिनी एकादशी के व्रत करने मात्र से ही प्राप्त हो जाता है। वरूथिनी एकादशी का व्रत करने से मनुष्य इस लोक में सुख भोग करके और परलोक में स्वर्ग को प्राप्त करता है। ऐसा कहा गया है कि हाथी के दान से घोड़े का दान श्रेष्ठ होता है, घोड़े के दान से भूमि का दान श्रेष्ठ होता है और भूमि के दान से तिल का दान श्रेष्ठ होता है और तिल के दान से स्वर्ण का दान श्रेष्ठ होता है और स्वर्ण के दान से अन्न का दान श्रेष्ठ माना गया है और अन्न के दान से कोई भी दान श्रेष्ठ नहीं है।
अन्न
दान से पितर, देवता और मनुष्य तीनों तृप्त हो जाते हैं और शास्त्रों में अन्न का दान कन्यादान के बराबर ही माना गया है। तब भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि हे युधिष्ठिर, जो मनुष्य लोभ के वश में होकर के कन्या का धन लेता है वो प्रलय काल तक नरक में वास करते हैं और जो मनुष्य प्रेम और धर्म के साथ में कन्या का दान करते हैं उनके पुण्य को चित्रगुप्त भी लिखने में असमर्थ रहते हैं।
और
ऐसे मनुष्य को ही कन्यादान का फल प्राप्त होता है। हे राजेश्वर, वरूथिनी एकादशी के व्रत करने वालों को दसवीं तिथि के दिन से ही कांस के बर्तन में भोजन नहीं करना चाहिए। मसूर की दाल, चने की साग, ब्रह्मचर्य का पालन, ये सब दसवीं तिथि से ही त्याग करना चाहिए। व्रत वाले दिन जुआ नहीं खेलना चाहिए, पान मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए, दूसरे की निंदा चुगली नहीं करना चाहिए और पाप नहीं करना चाहिए। ये सब व्रत के दिन त्याग करना चाहिए। व्रत के दिन क्रोध ना करे, झूठ ना बोले।
और
इस व्रत में अन्न,
नमक और तेल, ये सभी चीज़ों को वर्जित माना गया है। हे राजन, जो मनुष्य इस एकादशी को विधिवत करते हैं उन्हें स्वर्ग लोक की प्राप्ति होती है। इसलिए मनुष्य को पाप से डरना चाहिए। इस महात्म्य को पढ़ने से एक हजार गौदान करने का फल प्राप्त होता है। हे राजन, अब मैं Varuthini ekadashi vrat की कथा का वर्णन करता हूँ, तुम ध्यान पूर्वक सुनो। प्राचीन काल में नर्मदा नदी के तट पर एक मंधाता नामक राजा राज्य करते थे। वह अत्यंत दानशील तथा तपस्वी थे। एक दिन जब वह जंगल में तपस्या कर रहे थे, तभी ना जाने एक जंगली भालू वहां आया और राजा का पैर चबाने लगा। राजा पूर्ववत अपनी तपस्या में लीन रहे। कुछ देर बाद पैर चबाते चबाते भालू राजा को घसीट करके पास के जंगल में ले गया। तब राजा बहुत घबराए, मगर तापस धर्म के अनुकूल उसने क्रोध और हिंसा ना करके भगवान विष्णु से प्रार्थना किया। तब करुणा भाव से भगवान विष्णु को पुकारा। तब उसकी पुकार सुन करके भगवान श्री हरि विष्णु ने वहां प्रकट हुए और उन्होंने चक्र से भालू को मार डाला। लेकिन राजा का पैर भालू पहले ही खा चुका था। इससे राजा बहुत ही शोककुल हुए। तब उनका दुख देख करके भगवान विष्णु बोले कि हे वत्स, शोक मत करो, तुम मथुरा जाओ और Varuthini एकादशी का व्रत रख करके मेरी बारह अवतार मूर्ति की पूजा करो। उसके बाद तुम्हारा व्रत के प्रभाव से तुम पुनः सुदृढ़ अंगों वाले हो जाओगे। इस भालू ने तुम्हें जो काटा है यह तुम्हारे पूर्व जन्म का अपराध था। तब भगवान का आज्ञा मान करके राजा मांधाता ने मथुरा जाकर श्रद्धापूर्वक Varuthini एकादशी का व्रत किया।
तब इस व्रत के प्रभाव से राजा शीघ्र ही पुनः सुंदर और संपूर्ण अंग वाले हो गया। इस एकादशी के प्रभाव से राजा मांधाता स्वर्ग गए थे। तो जो भी व्यक्ति भय से पीड़ित है उसे Varuthini एकादशी का व्रत रख करके भगवान विष्णु का स्मरण करना चाहिए। इस व्रत को करने से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो सब लोग बोलिए एकादशी माता की जय। तो बता दूं कि Varuthini एकादशी का व्रत चार मई को किया जाएगा। दिन है शनिवार। तो जो भक्त एकादशी का व्रत करते हैं तो ये व्रत अगर आप करते हैं तो सबसे अच्छा है। अगर आप नहीं भी करते हैं तो भी आप एकादशी के दिन सुबह में जल्दी उठ करके अपने घर की साफ सफाई करके अपने नित्य कर्मों से निर्मित होकर के स्नान कर ले। स्नान करने के बाद में साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर ले।
उसके बाद भगवान सूर्यदेव को जल दें। उसके बाद आप अपने घर के मंदिर में भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा कर लें। और ऐसा कहा जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु को पीले फूल और पीले फल अर्पित करने से हमें जीवन में खुशियाँ प्राप्त होता है। और माता लक्ष्मी को इस दिन विशेष कृपा पाने के लिए आप लोग इस दिन माता लक्ष्मी को लाल फूल जरूर अर्पित कीजिएगा।
तो ये थी Varuthini ekadashi व्रत की कथा और पूजा विधि।
वरूथिनी एकादशी व्रत की कथा
अब चलिए जान लेते हैं कि एकादशी तिथि कब से शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है और पारण का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। क्योंकि जितना आवश्यक एकादशी का व्रत करना होता है उतना ही आवश्यक एकादशी के पारण का भी होता है। तो बता दूं कि एकादशी तिथि शुरू हो रहा है तीन मई को रात्रि में ग्यारह बज के छब्बीस मिनट पर एकादशी तिथि शुरू होगा और एकादशी तिथि समाप्त होगा चार मई को सारे दिन रहते हुए रात्रि में आठ बज के इकतालीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद समाप्त हो जाएगा। तो उदया तिथि के अनुसार हमें वरूथिनी एकादशी का व्रत चार मई को करना है, दिन है शनिवार। अब चलिए पारण का शुभ मुहूर्त जान लेते हैं। तो एकादशी के पारण का जो शुभ मुहूर्त है वो पाँच मई को सुबह में पाँच बज के पैंतालीस मिनट से लेकर के और नौ बजे तक, इसी बीच में हमें पारण कर लेना है। नौ बजे के पहले पहले हमें पारण कर लेना है, क्योंकि जितना आवश्यक एकादशी के व्रत करना है उतना ही आवश्यक पारण का भी होता है। तो पारण अगर आपका भोजन बन गया है तो सबसे अच्छा है, नहीं बना है तो तुलसी पत्र और चना अमृत से आप अपने मुख में डाल करके व्रत खोल लीजिएगा, उसके बाद आप पारण कर लीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को एकादशी से संबंधित संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो गई होगी। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर कोई वरूथिनी एकादशी से संबंधित वरूथिनी एकादशी व्रत की कथा को सुन सके। क्योंकि हम तो व्रत तो करते हैं, लेकिन अगर हम कथा नहीं सुनते हैं तो हमारा व्रत पूरा नहीं होता है। इसलिए हमें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।